दोस्तों, सबसे पहले आप स्क्रीन पर आ रहे इस मैप को देखें। इस समय सारी दुनिया इस मैप पर नजर गड़ाए हुए है। ऐसा क्यों हो रहा है, आइए आपको इस वीडियो में बताते हैं। दोस्तों, इस मैप में यह बताया गया है कि भारत ने पिछले कुछ दिनों में कहां-कहां अपने युद्धपोत को डिप्लॉय किया है। दोस्तों, आपको यहां यह भी बता दें कि भारत ने अपने सबसे जंगी युद्धपोत मिसाइल डिस्ट्रॉयर को यहां तैनात किया हुआ है। भारत के युद्धपोतों की तैनाती इस बात की और संकेत कर रही है कि आने वाले समय में भारत यहां कुछ बड़ा कर सकता है।
The lead ship of the class, USS Nimitz, CVS.
भारत ने अपने एक बहुत ही खतरनाक, महंगे और आधुनिक युद्धपोत आईएनएस कोलकाता को लाल सागर के बिल्कुल पास खड़ा कर दिया है, जो हूती विद्रोह को काउंटर करने का कार्य भी करेगा। साथ ही भारत ने अपना दूसरा युद्धपोत आईएनएस कोची भी नॉर्दर्न Arabian Sea में तैनात किया हुआ है। यह युद्धपोत ओमान और पाकिस्तान के मध्य जो सागर है उसमें खड़ा किया है। यह युद्धपोत उस जगह पर तैनात किया गया जहां से दुनिया के 40% तेल का व्यापार किया जाता है। चूंकि भारत शिप पर जो हमला हुआ था वह ड्रोन या मिसाइल ईरान की तरफ से आई है, इसीलिए भारत ये कदम उठाया ताकि भविष्य में उस तरफ से होने वाले किसी भी हमले हवा में ही रोका जा सके। इसके अलावा जिस जगह भारतीय शिप पर हमला हुआ था उस जगह पर तीन युद्धपोतों को डिप्लॉय किया गया है। इन तीन युद्धपोतों में है शामिल है दो आईएनएस विशाखापत्तनम और आईएनएस चेन्नई। दोस्तों, इस जगह का उपयोग भारत द्वारा अपनी तरफ आने वाले जहाजों की चेकिंग करने के लिए किया जा सकेगा। इतना ही नहीं, भारत ने लाल सागर पर निगरानी रखने के लिए भी अमेरिका से किराए पर लिए गए सी गार्डियन ड्रोनों को भी तैनात किया है। इसके अलावा भारत ने नेवी के पी एट आई प्रोसाइडर एयरक्राफ्ट भी निगरानी रखने के लिए भेजे गए हैं। ये तो कुछ भी नहीं दोस्तों, भारत ने अपने सबसे शक्तिशाली फोर मिसाइल डिस्ट्रॉयर युद्धपोत को भी तैनात किया है। इस युद्धपोतों पर भारत की खतरनाक मिसाइल ब्रह्मोस को लगाया गया है। ये ब्रह्मोस मिसाइल न केवल जमीन पर हमला कर सकती, बल्कि हवा से आने वाले ड्रोन या मिसाइल को भी तबाह कर सकती है। दोस्तों, अब सवाल ये आता है कि ये युद्धपोत पता नहीं कितने महीनों तक वहां तैनात रहे, तो इतने सारे युद्धपोतों के जो क्रू मेंबर्स के लिए खाना, पानी, हथियार आपूर्ति का क्या होगा? तो इन सभी क्रू मेंबर्स की जरूरत के सामान की आपूर्ति के लिए भारत ने आईएनएस दीपक को भी तैनात किया है।
आईएनएस दीपक इन सभी मामलों में मदद करने में एक्सपर्ट माना जाता है। इस प्रकार जो भी खबरें आ रही थीं कि ईरान ने यह हमला किया है, कुछ का मानना था हूतियों ने यह अटैक किया है। कहीं कहीं तो अदृश्य शक्ति को इसके पीछे की वजह माना जा रहा था। तो इन सभी को देखते हुए भारत ने एक चक्रव्यूह सा बना दिया है, जिसमें से बचना बहुत मुश्किल है। भारत ने अपने इस सात पॉइंट फॉर्मूला से लाल सागर और अरब सागर दोनों पर अपनी पहुंच मजबूत बना ली है। अब अगर कहीं से भी हमला होता है तो उसको पहले ही रोका जा सकेगा। भारत के रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी ने भी बयान दिया है कि हमलावरों को समुद्र तल से भी ढूंढ निकालेंगे और दुनिया भर को भारतीय नेवी अपना जलवा दिखाएगी। इस बात से यह साफ पता चलता है कि भारत हमलावरों के खिलाफ एक्शन लेने से भी पीछे नहीं हटेगा। तो दोस्तों, भारत के इस कदम और इस डिप्लोमेंट को देखते हुए आपको क्या लगता है, क्या भारत बदला लेगा या ये सिर्फ सुरक्षा के लिए तैनात किए गए? के क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं और अंत तक वीडियो देखने के लिए।